एलो फ्रेंड्स मैं हूं डॉक्टर इतु शर्मा और आज हम सॉल्फ करने वाले हैं उत्राखन लेक्चर एक्जाम मैथेमेटिक से जो हमारी सीरीज चल रही है उसका अगला कोशन तो कोशन हमारे पास है तो इसके लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले जो हमारी एक्वेशन हमें दीवी है यह 2 sin2 x-2 cos2 x is equal to 1 इसको हम सॉल्फ कर लेंगे तो यह हो जाएगा 2 sin2 x-2 cos2 x is equal to 1 sin2 x को हम लिख सकते है 1-cos2 x-2 cos2 x-2 cos2 x is equal to 1 इसको हम लिख सकते है 2 upon 2 cos2 x-2 cos2 x is equal to 1 अगर हम 2 cos2 x को ले लेते हैं t तो हमारे पास यह equation बन जाएगी 2 upon t-t is equal to 1 इसको हम सॉल्फ कर लेंगे t हमारा lc हम आजाएगा तो यह बन जाएगा 2-t square minus t is equal to 0 ओके यहाँ से फिर हम minus common ले लेंगे तो यह हो जाएगा कुछ इस तरह से इस equation को हम सॉल्फ कर लेंगे कि quadratic equation हमारे पास बन चुकी है तो यह हो जाएगा हमारे पास कुछ इस तरह से यह आ जाएगा हमारे पास t into t plus 2 minus 1 into t plus 2 is equal to 0 यहां से हमें t की values मिल जाएंगी minus 2 और 1 अब क्योंकि हमारा t क्या था t हमारे पास था 2 की power cos square x is equal to minus 2 और 1 क्योंकि यह देखें cos square x जो होगा हमारा एक positive quantity होगा तो जब हम 2 की power को positive quantity जब हम ले रहे हैं तो उसकी value minus में नहीं आ सकती है तो minus 2 को हम consider नहीं करेंगे तो हमारे पास हो जाएगा 2 की power cos square x is equal to 1 अब किसी भी चीज की power कुछ करने पर हमारे पास 1 आ रहा है तो यह क्या होगा cos square x यहाँ पर क्या होगा 0 क्योंकि 2 की power 0 ही क्या होता है 1 होता है तो हमारे पास आ जाएगा cos square x is equal to 0 यानि कि हमें मिल जाएगा cos x is equal to 0 यानि कि हमें x is equal to मिल जाएगा कितना πाई बाई 2 यह simply हम इसको लिख सकते हैं 2n plus 1 यह 2k plus 1 into πाई बाई 2 अगर हम general value की बात करें अब हम अगर upon 2 को अगर हम अंदर लिजा लेंगे तो हमें मिल जाएगा k plus 1 by 2 into 5 k belongs to i तो यानि कि हमारा जो इसमें है option number c जो है वो true हो जाएगा तो इसी तरह कि और वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को subscribe करें and thanks for watching this video